SUBSCRIBE कीजिए टेक्निकल सपोर्ट चैनल को और बेल आइकॉन को दबाइए लेटेस्ट Technology वीडियोज सबसे पहले देखने के लिए।
नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका टेक्निकल सपोर्ट चैनल में। दोस्तों miui 10 का Latest Update 8.7.19 आ चुका है। पिछले हफ्ते miui 10 का 8.7.12 रिलीज हुआ था। इस अपडेट को अपने फोन में कैसे इंस्टॉल करना है इस बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया था, उसकी लिंक भी आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। तो आज हम बात करने वाले हैं इस अपडेट के साथ आपके फोन में जो भी चेंजेस आए हैं उसके बारे में और इसमें मिलने वाले एडवांस फीचर्स के बारे में। तो अगर आप भी जानना चाहते हो इस बारे में और ज्यादा तो बने रहे हमारे साथ इस वीडियो में। और अगर आप चाहते हैं ऐसी इंटरेस्टिंग Technology वीडियोस हर रोज देखना तो नीचे रेड कलर का सब्सक्राइब बटन है उस पर क्लिक करें और बाजू में घंटी का आइकॉन है उसे भी दबा दे ताकि हमारे हर वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों miui 10 का ग्लोबल अपडेट 12 जुलाई को ही रिलीज हुआ था। लगभग MI के सभी डिवाइसेस के लिए ये अपडेट था। इस अपडेट के साथ आपका फोन miui 9 से miui 10 में अपग्रेड होता है। और ये 8.7.90 का जो अपडेट है ये वीकली अपडेट है, ये हर फ्राइडे को आता है। पिछले फ्राइडे miui 10 के साथ 8.7.12 मिला था। दोस्तों ये अपडेट की जो डिजिट है वो उस दिन की डेट होती है जिस दिन ये अपडेट रिलीज होता है। जैसे अभी जो अपडेट मिला है 8.7.90 मतलब 19 जुलाई 2018। तो आज हम miui 10 के साथ मिले ये दोनों ही अपडेट के बारे में बात करेंगे। इस अपडेट के साथ जो भी मेजर चेंजेस आए हैं उसके बारे में बात करेंगे। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख रहे हैं कि नोटिफिकेशन बार में आपको काफी चेंजेस देखने को मिलता है। यहाँ पर ग्रे कलर के ब्लर बैकग्राउंड के साथ नोटिफिकेशन बार कुछ इस तरह से दिखता है। इसमें जो आइकॉन अनेबल है वो ब्लू कलर में आपको देखने को मिल जाते हैं और ऊपर आपको सर्च का आइकॉन दिख रहा है, इस पर क्लिक करते हैं तो अभी ये काम नहीं कर रहा है। हो सकता है अगले अपडेट में ये काम करे। अगर अभी ये काम नहीं कर रहा है तो आप इसे यहाँ से हटा भी सकते हैं और इसकी जगह सेटिंग का आइकॉन लगा सकते हैं। इसके लिए आपको जाना होगा सेटिंग में, इसके बाद नोटिफिकेशन एंड स्टेटस बार में, और नीचे आपको नोटिफिकेशन शेयर शॉर्टकट का ऑप्शन दिख रहा है उस पर क्लिक करें और यहाँ से आप सेटिंग को अनेबल कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन बार में सेटिंग का आइकॉन आ जाएगा और यहाँ पर ये वर्क भी कर रहा है। इसके नीचे ब्राइटनेस स्लाइडर दिया गया है। ये साइज में थोड़ा लार्ज दिखता है लेकिन कूल दिखता है। इससे आप अपने फोन का ब्राइटनेस कम ज्यादा कर सकते हैं। इसके बाद वॉल्यूम बटन पर क्लिक करते हैं तो इस तरह का वॉल्यूम पैनल यहाँ पर देखने को मिल जाता है। ये भी देखने में थोड़ा लार्ज दिखता है लेकिन अच्छा लगता है। ग्रे और ब्लू कलर का कॉम्बिनेशन यहाँ पर देखने को मिलता है और नीचे साइलेंट और डीएनडी के आइकॉन मिल जाते हैं जिससे आप इसे साइलेंट कर सकते हैं और डीएनडी अनेबल कर सकते हैं। इसके बाद अगर हम रिसेंट बटन पर क्लिक करते हैं तो कुछ इस तरह से recent application side by side देखने को मिल जाते हैं और सबसे नीचे आपको मिल जाता है क्लियर का ऑप्शन, जिससे आप इसे क्लियर कर सकते हैं। इसका इंटरफेस भी दिखने में काफी अच्छा दिखता है। दोस्तों miui 10 के अपडेट के साथ फोन में काफी मॉडिफिकेशन देखने को मिल रहे हैं। इसमें आपको मल्टी विंडो का खास फीचर भी मिलता है।
जिससे आप एक साथ दो विंडो ओपन कर सकते हैं। तो अगर हम रिसेंट बटन पर क्लिक करते हैं तो जो भी एप्लीकेशन आपको मल्टी विंडो में ओपन करना है उस पर लॉन्ग प्रेस करने के बाद इसमें तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला लॉक का ऑप्शन है, दूसरा मल्टी विंडो और तीसरा सेटिंग का। तो हम बात करते हैं मल्टी विंडो की। तो अगर हम यहाँ पर क्लिक करते हैं तो आपके स्क्रीन के आधे हिस्से में ये ओपन हो जाएगा और अगर आपको यहाँ पर दूसरा ऐप ओपन करना है तो दूसरे ऐप के मल्टी विंडो पर क्लिक करके स्क्रीन के दूसरे हिस्से में आप दूसरा ऐप ओपन कर सकते हैं इस तरह से। तो दोस्तों ये काफी अच्छा फीचर यहाँ पर देखने को मिलता है। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट मेजर चेंज की। तो अगर हम होल्ड टैब में जाते हैं तो यहाँ पर आप ट्रेन का पीएनआर स्टेटस चेक कर सकते हैं, स्टॉक मार्केट के बारे में जानकारी ले सकते हैं, क्या आप क्रिकेट के बारे में जानकारी ले सकते हैं। और 12 के अपडेट में ये मैक्सिमाइज मिनिमाइज नहीं होते थे, लेकिन 19 में आप इसे मिनिमाइज मैक्सिमाइज कर सकते हैं। और यहाँ पर आपको कुछ ट्रेंडिंग ऐप्स दिखाई दे रहे हैं। अगर आप नोटिस करेंगे तो इस अपडेट में आपको काफ़ी सारे एड्स देखने को मिलेंगे। आखिर xiaomi अपने हरकतों से बाज नहीं आता। xiaomi यहाँ पर भी पैसा बनाने की कोशिश कर रहा है अपने यूजर्स को परेशान करके। दोस्तों MIUI 10 में कुछ खास तरह के साउंड को इंट्रोड्यूस कराया गया है। अगर हम फोन को लॉक करते हैं तो कुछ इस तरह का साउंड आता है और अनलॉक करते हैं तो कुछ इस तरह का साउंड आता है और अगर हम स्क्रीनशॉट लेते हैं तो कुछ इस तरह का साउंड आता है। कोई फाइल वगैरह डिलीट करते हैं तो इस तरह का साउंड आता है। दोस्तों इसके साथ साथ और भी कई साउंड को यहाँ पर इंट्रोड्यूस कराने की कोशिश की गई है। इसके बाद सबसे मेजर जो चेंज है वो रैम मैनेजमेंट। दोस्तों अपने फोन को MIUI 10 में अपग्रेड करने के बाद अगर आप अपना फोन यूज करते हो तो आप देखेंगे कि आपका फोन काफी स्मूथ चल रहा है और फास्ट वर्क कर रहा है। अब हम बात करते हैं कैमरा की। तो जब MIUI 10 release हो रहा था तो बताया जा रहा था कि कैमरा में portraitmode मिल सकता है, लेकिन अपडेट के बाद अगर आप देखेंगे तो इसमें आपको portraitmode नहीं दिया गया है। हो सकता है आने वाले अपडेट में portraitmode मिल जाए। अभी तो कैमरा में कोई खास इंप्रूवमेंट देखने को नहीं मिल रहा है। दोस्तों इस अपडेट में जो सबसे मेजर चेंज आपको देखने को मिलता है वो म्यूजिक ऐप में मिलता है। म्यूजिक को अगर हम ओपन करते हैं तो कुछ इस तरह का इंटरफेस यहाँ पर शो होता है। यहाँ पर आपको काफी चेंजेस देखने को मिलेंगे। सबसे ऊपर हॉट का आइकॉन मिलता है, उस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सब न्यू न्यू सॉन्ग यहाँ पर शो हो रहे हैं जिसे आप ऑनलाइन प्ले करके सुन सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको सर्च का ऑप्शन मिलता है। अगर आपको अपना मनपसंद सॉन्ग सुनना है तो यहाँ पर आप उसे सर्च करके सुन सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको तीन टैब मिलेगी। पहली रिसेंट की, आपने जो रिसेंटली सॉन्ग प्ले किए हैं वो सॉन्ग यहाँ पर शो होंगे। दूसरी टैब है फेवरेट की, इसमें आपके फेवरेट सॉन्ग शो होंगे जिन्हें आपने फेवरेट में ऐड किया है। और तीसरी टैब है प्लेलिस्ट की, आपने जो प्लेलिस्ट बनाई है वो चूज करके आप प्लेलिस्ट के सॉन्ग यहाँ पर सुन सकते हैं। और अब नीचे की तरफ जाएंगे तो माई म्यूजिक का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पर वो पूरे सॉन्ग शो होंगे जो आपके फोन में ऑलरेडी है। उसके बाद ऑनलाइन म्यूजिक का ऑप्शन मिलता है, इसमें आप कोई भी सॉन्ग ऑनलाइन सुन सकते हैं।
तो यहाँ पर म्यूजिक में आपको कुछ एडवांस फीचर देखने को मिल जाते हैं, जैसे हॉट और ऑनलाइन म्यूजिक। ये एडिशनल फीचर्स इसमें दिए गए हैं जो MIUI 9 में नहीं थे। अब हम बात करते हैं उन फीचर्स की जो स्पेशली 8.7.19 में मिले हैं। तो अगर हम कोई ऐप ओपन करते हैं, जैसे कि हम गैलरी को ओपन करके क्लोज करते हैं, तो यहाँ पर आप देखेंगे कि क्लोजिंग में एक अलग सा एनिमेशन देखने को मिलता है। इस तरह का एनिमेशन और भी ऐप में दिए गए हैं। अगर हम इस ऐप को ओपन करके क्लोज करते हैं तो यहाँ पर भी आपको एक कुल सा एनिमेशन देखने को मिलता है। इस तरह themes, weather, file manager, setting के साथ और भी कई ऐप्स में आपको एनिमेशन मिल जाएंगे। दोस्तों नीचे की तरफ से पहले गूगल ओपन होता था, लेकिन अब ये ओपन होता है खास एनिमेशन के साथ। इसके बाद अगर हम सिक्योरिटी ऐप को ओपन करते हैं तो यहाँ पर भी आपको कई चेंजेस देखने को मिलते हैं। यहाँ पर भी कुल सा एनिमेशन दिया गया है। नीचे की तरफ बैटरी स्टेटस को ऐड किया गया है, ब्लॉक लिस्ट को ऐड किया गया है और सबसे नीचे अगर हम जाएंगे तो यहाँ पर टेस्ट नेटवर्क का ऑप्शन आपको मिल जाता है। यहाँ पर आप अपने इंटरनेट स्पीड को रीड कर सकते हैं, इंटरनेट स्पीड को ऐप वाइज भी देख सकते हैं। इसके बाद अगर हम क्लीनर ओपन करते हैं तो यहाँ पर भी आपको इस तरह का एनिमेशन देखने को मिलता है। अगर हम बात करते हैं बैटरी बैकअप की तो इसमें कोई खास चेंज देखने को नहीं मिलता है। तो दोस्तों यही था आज के इस वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। इस बारे में आपके कुछ सवाल या सुझाव हो तो हमें कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अगर आप चाहते हैं ऐसे इंटरेस्टिंग टेक्नोलॉजी वीडियो हर रोज देखना तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगले वीडियो में मिलते हैं एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।